लेकिन उस मासूम बच्चे के तो कोई गलती नहीं है ना उसमें पहले जो हमने वीडियो डाली थी वो भी हमने पोस्ट के बेसिस पे डाली थी और ऐसे कैसी मा है ऐसा कैसे मा हो सकती है तो में भी हो सकता है यह एक स्टंट हो अगर वो इतनी डीपली खुलकर बाते बता रहे ह है एक पोस्ट लंबा चोड़ा पोस्ट किया गया और लोगों ने है हाई फ्रेंड्स वेलकम बैक टू माई चैनल तो जैसे कि हमने कल एक वीडियो पोस्ट किया था दिपिका में के बारे में आज भी हम उसी टॉपिक पर बात करने वाले हैं तो वह वीडियो क्या था हम मक्radas जाहां पा रहती है पूणे में मेरि मधर भी रहती है है और मेरी मधर और नेवर हैं और फ्रेंड्स भी है तो उनकी वजेसे ही हमें पता चला था और जबसे इनका बैबी का फेस रिवील हुआ है है से मेरी मदर ने मुझे सारी बाते बताई है सो मुझे बहुत बुरा लगा कि एक बच्चे को इतना ज्यादा प्यार दुलार दिखाया जा रहा है और दिखा रहे हैं और एक बीबी को इस तरह से ऐसे छोड़ दिया वह भी जब जब उसके हेल्थ इश्यू थे तो वह था हमार लेकिन उसके रिगार्डिंग ही हम बात करेंगे कि वह पोस्ट वहां से डिलीट कर दिया गया है और जो उनकी जितने भी वहां पर कमेंट है या जो भी उनके आंसर थे वहां पर डिलीटिट है कुछ लोग के जो क्वेशन थे वह वहां शायद आप रहा गये हैं बाकि वह सब्ढाइब से यहां तो इमेंडे हैं यहां पर मैंशन कर देंगे कि वहां किस इसकल Сейчас एके लिए उसकोके करने रहते हैं जो त बहुत सारे पोड़कास्तर वहां से चीजों बहुत तरहां से लिए उिब इस एक प्रिश दो वर इक करने वाला बैर कर दिया गया है और और यह सब एक ऊध्लियोजे अर्पर देशा बहुत दूजाब और वह दुरुल जाने कि वह भाग और सब्काहिए पीछे सब्सक्रण 1056 बहुत ही बहुत ही जगलत है कि अगर यह सब इतना रिवील किया है उनको करना चाहिए CASE था हमने भी वीडियो बनाई है बहुत चुपाजन को छुबाया गयて और य। भी है जो बहुत सारी वीडियो इस चीज पर यूट्यूब पर अवेलिबल है कि यह कहा गया है कि इन्होंने बहुत अच्छी खासी एलमेनी उनको दी गई थी और में भी शायद दी हो और आज भी वह शायद हो सकता है ट्रीटमेंट का या फिर उस बच्ची के लिए जो पैस और भी कई सारिबडत चाइनल रहा और उन्होंने कि आरटिकल चाप दीये हैं और वो जितने भी पोस्ति जैसे पोस्ति किसलो टरस उतव प्र कीज़्ूल आ हो और छुपना ही था तो फिर सामने आई क्यों और बहुत ही आपने थैलमा अंटी का नाम लिया यारी जो रोनक सैमसंग के उनकी मदर है उनका नाम थैलमा है उनका नाम लिया आपने फिर यह कहा कि मेरी मदर अगर ऐसा ही है तो देखे जो लोग आपको जानते हैं वो तो डेफ सो ये बहुत ही गल्टची है आगर किसी ने भी रूंड फैल आया है तो भी बहुत गलटची जे और अगर ये सच है तो भी उस बच्ची के लिए यह बात सचसे सथी नहीं है बहार आना अगर उसके साथ हैल्थ के इसिशु है अब अब तक यह चीजे नहीं कंफर्म थी बस यहीं चीजों के रूमर्स थे कि इनके एक बेटी है जिनको इन्होंने छोड़ दिया था और छोड़ कर यह शोड़ के साथ आ गए थी और इनके साथ शादी कर ली थी अपने आपको कंवर्ट करके सो यह बात भी बहुत ज़्यादा गलत थी अब तक लोग इसी पर ही रूमर्स आकड़े लगा रहे थे उन्हीं रूमर्स के अकॉर्डिंग वीडियो बना रहे थे और यह बोल रहे थे कि यह बहुत गलत चीज है कि कोई माँ अपनी बच्ची को ऐसे कैसे छोड़ सकता है और अब जब यह दूसरा सेकंड बेबी हुआ है इस पर इतना लाड प्यार दुलार यह सब दिखाया जा रहा है तो ऐसे देखकर तो नहीं लगता कि कोई माँ अपनी बेटी को ऐसे इस तरह से छोड़ सकती है और अगर छोड़ा है तो बहुत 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 जादा गलत किया ह है और इसलिए हो सकता है यह भी आकड़े है कि इसलिए भी रीजन दा छोड़ने का क्योंकि वह उसको है इसका बडन यह नहीं ले सकते हैं क्योंकि साफ फला पर जो मैंशें भी था इस चीज़ का जीज़ और इस तरह बहूठ जयाक कर थी बहुत पेश्ची और उसके बाद एक नया पोस्ट कर दिया है, एक तरीके से श्यगूफा सा ये छोड़ कर, कि ये तो ऐसा कुछ नहीं था, और वो तो मैंने प्रैंक किया था, और आपने प्रैंक किया, दुनिया भर की वीडियो बन गई है, और इतने बड़े बड़े जो चैनल्स हैं, इतने बड़े बड़े नामी ग्रामी जो चैनल्स हैं, उन्होंने सब ने आर्टिकल्स बना कर छाप दिये, तो में भी हो सकता है, ये एक स्टंट हो पॉब्लिसिटी, ये हो सकता है, रूमर फैलाने का हो, हो सकता है, सच हो, क्या है, हम नहीं कह सकते हैं, लेकिन जो भी हुआ, वो एक बेटी को जब वो ग्रो करती है, या वो बड़ी हो रही होता है, उपर से अगर वो हेल्थ इशू के साथ चलते हुए है, तो तब तो और भी जादा एक मा की जरूत होती है, तो ये बहुत जादा गलत है, और मुझे सोच कर बहुत जादा बुरा लग रहा था इस चीज के जो फादर है, वो इस बात को सामने नहीं लाना चाहते है, क्योंकि बच्ची के हैल्थ इशू है, तो ये भी बिलकुल उनका सही तरीका था, तो जितने आज ये सक्सेस पर हैं, जो ये अच्छे तरीके से जिन्देगी जी रहे हैं, उस बात को अगर वो चाहते हैं, और को भी इस चीज का बुरा लगता, तो वो शायद आकर allegations लगा सकते थे, और सामने आ सकते थे, लेकिन वो मुझे नहीं लगता कि वो इस टाइप के लोग हैं, वो सीधे साधे से लोग हैं, और अच्छी शानती के साथ अपने जिन्देगी बसर कर रहे हैं, उनकी बच्ची भ सारी वीडियोज वायरल हो गई हैं, कि फीड में बस एक ही टाइटल नजर आ रहा है, मा ने छोड़ दिया, बेटी को छोड़ दिया, जवाब दो, रिप्लाई दो, और ऐसे कैसी मा है, ऐसे कैसे मा हो सकती है, तो सच क्या है, और जूट क्या है, कि यह तो उपर वाला बहता जानता है, या वो पोस्त करनें वाला बहता जानता है, कि हम आपर चोड़ता है, वीडियो소리 बॉरा लग रहा है, तो मने स 오च आप के साथ शेयर किया जाए, कि पहले वीडियो डाली थी, वह भी हमने पोस्त की बेसिस पही बनारी हूँ, जो पोस्त की बनाwater और रिमूव करके दूसरा पोस्ट वहां पर कर दिया गया है उससे और पियाइर टीम एक्टिव हो गई है और और बी जादा उससे आर्टिकल्स छपने लगे है वो आर्टिकल्स सही है नहीं है उन्होंने भी क्रेडिट रेडिट को ही दिया है एक चीज और हाँ बहुत सारे क cater कर दे का बन तो 2 इस तरह के ना करें क्योंकि वो मासूम बच्चा है उनकी पैरेंटों कि और ढूंघ कॉम बॉल चाहिठे सिक्रेका कुपाथे लिए लेकिनपने के नहीं पट ने कुष्ण है क्योंकि वह अपर वाले का रूप Western में उनको आया होता है और उस मासूम बच्चे ने तो कभी जूट नहीं बोले घ्यान नहीं बटा गलत चीज़े नहीं की चुपाया नहीं है वह अपनी एक ननी सी जिंदीगी लेकर आया है और अभी आये हुए तीन महीं नहीं हुए दुनिया में तो प्लीज उसके लिए कुछ ना गल मार कुछ माल को सबस्टा के बढceptionो में जनी बच्छ जए सी जिंदीगी फड़ माल यहाए ऐस पारंवाइ्यं पार्च मो च्छा ज़र लाया उच मुछ रहां हुए tota इतल खिश़े माल थीता का नहीं हुए लेए हुए